Chocolate Mommy से मैं सीमा धाबाई आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसमें आपको पता चलेगा कि हम जो पुण्य, हम जो कर्म करते हैं, उसका हमें क्या फल मिलता है। या हम यूँ कहें कि यज्ञ का क्या फल होता है, क्या हमें जो पंडित और बड़े बड़े बुज़ुर्ग हैं जो यज्ञ करते हैं, उनको उस यज्ञ का क्या फल मिलता है, उसका क्या कीमत है, एक यज्ञ की क्या कीमत है, वो बताने जा रही हूँ। एक बार की बात है, एक पंडित जी थे, उन्होंने अपनी उम्र में बहुत यज्ञ किए थे, छोटे बड़े सभी यज्ञ, उसमें अश्वमेघ यज्ञ भी शामिल था। परंतु बहुत गरीब थे, जीवन यापन भी अच्छे से नहीं कर पा रहे थे। उनकी पत्नी बोली कि हम इस तरह कैसे अपना जीवन व्यतीत करेंगे, हम कैसे जीविका अर्जन करेंगे, हमारा जीवन कैसे अच्छे से गुजरेगा। आप क्यों नहीं अपना यज्ञ पैसे वालों को बेच देते, ताकि कुछ पैसे मिलते, उससे हम अपना जीवन आसानी से निकाल सकते। तब पंडित जी ने भी सोचा कि पंटानी कह तो सही रही है। दूसरे दिन पंडित जी यज्ञ बेचने के लिए सोचा तो यज्ञ बेचने के लिए निकल पड़े। उनकी पत्नी ने उनके लिए चार रोटियाँ बनाकर दी। आधे रास्ते में पंडित ने खाना खाने के लिए पोटली खोली और एक पेड़ के नीचे कुएँ की मुंडेर पर बैठ गए। जैसे ही वह खाना खाने लगे तभी वहाँ एक ब्याही कुतिया आकर बैठ गई। उसने दो तीन दिन पहले ही बच्चे पैदा किए थे। वो पूंछ हिलाने लगी। तब पंडित जी उसे एक रोटी दी, लेकिन कुतिया वहाँ से नहीं गई। उन्होंने फिर उसे दूसरी दी, फिर तीसरी, और फिर इस तरह से उन्होंने चारों रोटियाँ उस कुतिया को दे दी और वो कुतिया वहाँ से चली गई। पंडित जी पानी पीकर वापस नगर की ओर चल पड़े और वो ऐसे नगर में गए जहाँ बहुत पैसे वाले सेठ रहते थे। वहाँ उन्होंने आवाज लगानी शुरू करी, यज्ञ ले लो, कोई मेरा यज्ञ खरीद लो। तभी उस नगर में एक सेठ रहता था। उस सेठ के बेटे की पत्नी ने अपने ससुर से कहा कि आप जाइए और उस पंडित जी से यज्ञ खरीद लीजिए। तब सेठ ने अपने नौकर को भेजकर उस पंडित को अपने घर बुलवाया। घर बुलवाकर उन्होंने पूछा कि आपने कौन कौन से यज्ञ किए हैं, आप हमें बताइए। पंडित जी ने पाँच यज्ञ किए थे, उन पाँचों यज्ञों की अलग अलग कीमत बता दी।
तब सेठ ने आकर अपनी बेटे की बहू से कहा कि वो इस तरह से उन्होंने पाँच यज्ञ किए हैं और पाँच यज्ञ की इस तरह उन्होंने ये कीमत बताई है तो बहू बताओ हम कौन सा यज्ञ खरीदें? तब बहू ने कहा कि नहीं, हम इनमें से कोई भी यज्ञ नहीं खरीदेंगे। आप सेठ जी से कहो कि आपने रास्ते में जो यज्ञ किया था उस यज्ञ के कीमत बताओ, हम वो यज्ञ खरीदना चाहते हैं। तब पंडित सेठ जी ने पंडित से कहा कि पंडित जी, आपने रास्ते में कोई यज्ञ किया था क्या अभी? तब पंडित ने कहा कि नहीं, मैंने ये सिर्फ़ पाँच यज्ञ किए थे, इसके अलावा मैंने कोई यज्ञ नहीं किया। तब सेठ ने अपनी बहू से कहा कि बहू, पंडित जी ने रास्ते में कोई यज्ञ नहीं किया। तब बहू ने कहा कि नहीं, जब ये रास्ते में आ रहे थे तो एक ब्याही कुतिया को इन्होंने चार रोटियाँ खिलाई थी। वो एक यज्ञ जो अगर ये बेचना चाहें तो हम वो यज्ञ इनसे खरीद लेंगे। तब सेठ जी ने पंडित से कहा कि पंडित जी, आपने रास्ते में एक ब्याही कुतिया को चार रोटियाँ खिलाई थी, क्या आप वो वाला यज्ञ हमें बेचना चाहते हैं? आप उस यज्ञ की कीमत बताइए। तब पंडित जी बोले कि सेठ जी, मैंने रास्ते में ऐसा कौन सा यज्ञ कर दिया जो मेरे उन यज्ञों से भी बड़ा यज्ञ है? अगर ब्याही कुतिया को जो चार रोटी खिलाई थी वो यज्ञ मेरे इन पाँच यज्ञों से बड़ा है, पुण्यकारी है, तो मुझे वो यज्ञ नहीं बेचना। ऐसा कहकर पंडित वापस अपने गाँव, अपने घर आ गया और अपनी पत्नी से बोला, भाग्यवान, आज मुझे पता चला कि मेरे वो बड़े बड़े पाँच यज्ञ बेकार गए हैं। मैंने रास्ते में जो ब्याही कुतिया को चार रोटी खिलाई, वो यज्ञ बहुत बड़ा यज्ञ बता रहे थे, तो मैं अपना यज्ञ नहीं बेच रख के आया हूँ और तुम मुझे आज एक किलो आटे की रोटियाँ बनाकर दो। आज से मैं ब्याही कुतिया,गाय, बिल्ली सबको रोटियाँ खिलाऊँगा। उस दिन के बाद से पंडित जी बहुत ठाट बाट से रहने लगे। उनके घर, दुकान, उनकी तरक्की दिन दूनी रात चौगनी बढ़ती चली गई और भगवान ने उन्हें दो सुंदर पुत्र भी दिए और वो अपना जीवन बहुत आसानी से गुजारने लगे। तो कहते हैं कि कितने भी बड़े यज्ञ हो, वो यज्ञ अगर ब्याही कुतिया, बिल्ली, गाय को अगर खाना खिलाया जाए, वो यज्ञ अपने उन यज्ञों से बहुत कीमती होता है और उसका बहुत पुण्य फल मिलता है। तो ये जो मैंने आपको कहानी सुनाई है, अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Chocolate Mommy से मैं सीमा धाबाई, धन्यवाद।